आज हम सीखेंगे कि 100 के पास वाले यानि कि 100 के नियरेष्ट जो नंबर्स होते हैं उनका स्कॉयर किस तरह से करें यानि कि 91 to 99, 101 to 109 पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था किसी भी नंबर का स्कॉयर हम किस तरह से कर सकते हैं जिन्होंने मेरे पिछले वीडियोस ना देखे हूँ, उनका लिंक मैं अपने description box में देदूँगी, वहां से आप देख लीजिएगा, चलिए start करते हैं, जो numbers 100 से कम होते हैं, पहले हम सीखेंगे 100 से कम बाले number, 96 का start करते हैं, हम ही क्या करना है, यह 100 से कितना कम है, 100 में से हमने 96 को minus किया, कितना आएगा, यह 4 कम है, हमें क्या करना है, यह 4 आया है, हम इसका square कर देंगे, 4 का square तो सभी को आता है, 4, 4 जा 16, यह हमारा first number आ गया, अब, यह 96 में से, हाँ, अब 4 को भी minus कर देंगे, तो answer आएगा हमारा, 92, और हमारा answer आगया, यह 96 का square है, चलिए, next digit लेते हैं, 99, इसमें, यह 100 से कितने कम है, 1 कम है, 100 में से, मैनस 1 किये, कितने आएगे, 99 आएगे, हम 1 का square करेंगे, कितना आएगा, 1, हमें ही हाले नहीं होती है, 2 digits, तो हम क्या करेंगे, इसमें 0 लगा देंगे, अब 99 में से, मैनस 1 करने है, कितना आएगा answer, 98, this is square of 99, कितनी फड़ाफट हो रहा है ना, हम इस तरह से किसी भी number कर, हम एक digit आएगे चलिए, कहीं confusion होनो, तो वो भी clear हो जाएगा, 93 का, square करना है, या, square है रहाएगा, 100 में से 93 मैनस किये, कितने आएगे, 7, 7, 7 जा, 49, 93 में से 7 मैनस किये, 86, यह हो गए हमारे 100 से कम वाले number, यह हमारे कम वाले number हो गए, हम 100 से जादा वाले number लेंगे, यानि कि, 101, 102, 103, 104, किसी भी number का, उसमें क्या हो रहा होता है, 100 से जादा है, यानि कि, वो प्लस हो रहे हैं number 100 से, चलिए, स्टार्ट करते हैं, 100 से जादा वाले number, 104, इसको आए, यह 100 से कितने जादा हैं, 100 में जब हम प्लस 4 करेंगे, तभी तो 4 आएगा, 104, तो यह 4 जादा है, अगर यह 4 जादा है, तो हम इसमें प्लस कर देंगे, देखिए, 100 प्लस 4, कितने होते हैं, 104, यही तो होता है, अब हम यहाँ करना है, क्यादना क्या है, 4 4 जा, 16, इसका स्क्वाइर करके, हमने यहाँ लिख दिया, अब इस नंबर में, 104 में, कितने प्लस करने है, 4, 108, तो 108, आंसर इस, रेडी, यह हमारा 104 का स्क्वाइर होता है, चलिए, next नंबर लेते हैं, 102, इसमें, यह 100 से कितने ज्यादा है, 2 ज्यादा है, 2 ज्यादा है, 4, अब यह single digit नंबर है, तो हम इसमें 0 लगाएंगे, और 102 में, 2 प्लस करेंगे, कितना आएगा, 104, 104, इस तरह से हम किसी भी नंबर का, यहनि कि, यह 100 के नियरेस, जो नंबर होते हैं, उनका स्क्वाइर जल्दी से कर सकते हैं, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, और कमेंट बॉक्स में, कमेंट जरूर लेकिए, कोई प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आप भी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करूँगे, ओके, थेंक यू,